नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं terra luna के बारे में। और terra luna के बारे में आज हम एक टाइमलाइन से बात करेंगे, मतलब एक सीक्वेंस में बात करेंगे किस तरीके से ये सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट हुई और किस तरीके से किस किस हिसाब से क्या रीज़न रहा जिसके वजह से ये जो प्रोजेक्ट है ये पूरा डंप हुआ। और दूसरा, इस समय जो terra luna के फाउंडर की तरफ से जो प्लान वन आया जो कि कैंसिल हुआ, उसके बाद प्लान टू आया और अभी भी वो लगभग कंट्रोवर्सी में ही घिरा हुआ है। तो अब इन सब के बाद terra luna का क्या आगे भविष्य है, मतलब किस तरीके से जो terra luna के जो होल्डर है उनका क्या होगा, जो उन सब अपने पोर्टफोलियो में रख कर ये सोच रहे हैं कि कब इसका एयर ड्रॉप मिलेगा, कब इसका नया सिस्टम लॉन्च होगा मार्केट में। सीजेड का भी इस समय कंट्रोवर्सी चल रही है। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करते हैं और जानते हैं सबके बारे में। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं कि ये कहानी की स्टार्टिंग कहाँ से हुई। ये कहानी की स्टार्टिंग हुई थी इनके जो स्टेबल कॉइन है उससे, जिसका नाम है ust. आपको मालूम ही होगा कि हम कभी भी बैंक में पैसा जमा करते हैं तो उस पर हमको तीन से चार परसेंट तक का पर ईयर रिटर्न मिलता है। तो वहाँ पर क्या होता है, हम लोग एक तरीके से सिक्योरिटी महसूस करते हैं। crypto की बात किया जाए, crypto में फ्लक्चुएशन से जो दूर कॉइन्स होते हैं उनका नाम है स्टेबल कॉइन। स्टेबल मतलब जो स्टेबल रहते हैं, जिनकी वैल्यू घटती बढ़ती नहीं है। तो जो terra का जो सिस्टम था उसमें जो स्टेबल कॉइन था उसका नाम था ust. अब ust के साथ एक नई चीज़ जुड़ती है जिसका नाम है एंकर प्रोटोकॉल। एंकर प्रोटोकॉल से क्या होता है, एंकर प्रोटोकॉल ने खास ये रखा था कि ust अगर आप स्टेक करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट रिटर्न देंगे। अब लोगों को ये लगता है कि crypto से जो फ्लक्चुएशन है उसको बच, उससे बचकर और crypto जैसा रिटर्न जो कि फिक्स है वो लेने के लिए हमको ust खरीदना है। अपना जो भी जो भी टोकन है उससे आपको स्वैप करेंगे, ust मिलेगा और ust को स्टेक कर देंगे एंकर प्रोटोकॉल पर, और यहाँ से हम एकदम फिक्स रिटर्न पा सकते हैं ट्वेंटी परसेंट का, जो कि हमको कहीं और से अवेलेबल नहीं है। मतलब इसमें रिस्क नाम की कोई चीज़ थी ही नहीं। तो अभी जब ये सात मई आया उस समय क्या हुआ, जो terra का जो फाउंडेशन है उन्होंने अपने ust को विड्रॉल किया काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में सात मई को। तो उस समय मतलब वो उनका नॉर्मल रूटीन था जिसमें वो अपने ust को विड्रॉल करते, तो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में विड्रॉल किया। उस समय उनका सिस्टम एक, एक ऐसी सिचुएशन में था कि जहाँ पर से अगर ये बात किसी को लीक हो जाती है तो वो उस समय भी अगर बेचेगा, कोई दूसरा भी अगर बेचेगा तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। लेकिन ग्यारह मई को क्या हुआ, ग्यारह मई को स्वैप हुए, जो कि कर्व स्वैप से स्वैप होते हैं, कर्व, कर्व फाइनेंस जो है उससे स्वैप होते हैं, जिसमें स्टेबल कॉइन आप स्वैप कर सकते हैं। तो यहाँ पर U S D, U, U S D T जो ust जो इनका कॉइन है उसको स्वैप किया गया USD से पचासी मिलियन। अब जब ये जो स्वैप हुआ है, मतलब पहले terra फाउंडेशन ने अपना किया जो कि वो रूटीन करते हैं, और उस समय प्रोजेक्ट की सिचुएशन कुछ नाजुक होती क्योंकि काफ़ी स्वैप हो सकता है, हो चुका होता है। उसके बाद अगर कोई होता है बड़ी क्वांटिटी में, तब प्रोजेक्ट पर नुकसान आ सकता है, उनका जो यूएसडी है वो ust है वो प्राइस से नीचे आ सकता है। तो उसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर एक अनजान वेल ने 85 मिलियन के अपने कन्वर्ट किए यूएसडीसी में, ust को। तो यहाँ जब ये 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 स्वैपिंग हुई उसके बाद वो डी पैग हुआ, यानी कि उसके बाद स्टार्टिंग हुई, उसका प्राइस डाउन हुआ और उसके बाद फिर क्या हुआ, 285 मिलियन का Binance पर भी सेलिंग स्टार्ट हुआ। तो इन सबको लेकर ust के जहाँ जहाँ स्टेकिंग थी वहाँ से लोगों ने स्टार्ट कर दिया उसको अनस्टेक करना और उसके बाद सेल करना। तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा हुआ। और क्योंकि उस समय मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा मतलब डाउन ट्रेंड में ही चल रही, जो हाल अभी है वही हाल उस समय भी था। तो लोगों को ये महसूस हुआ कि अभी इस कॉइन से निकल कर किसी दूसरे कॉइन में चला जाया जाए। और terra के जितने भी जो, जो होल्डर हैं उन्होंने भी सेल स्टार्ट किया। तो चारों तरफ से इसके साथ एक ऐसा सीन बन गया जिसकी वजह से ये कहीं से रुक नहीं पाया। इसी बीच में जो लूना का जो फाउंडेशन है L F G, Luna foundation guard, जो कि इसको गार्ड करता है कि ust का प्राइस स्टेबल रहे, और अगर ust, ust का प्राइस स्टेबल रहेगा तो पूरा प्रोजेक्ट अच्छे से चलता रहेगा। तो जो इनके पास एटी फाइव के यानी कि अस्सी हज़ार के आसपास के जो bitcoin थे वो सब भी सेल इस रीज़न से हुए कि किसी तरीके से ust को संभाला जाए, लेकिन वो भी संभाल नहीं पाए और ust का प्राइस लगातार गिरते गिरते अच्छा खासा गिर गया। 14 बिलियन की जो स्टेकिंग थी उसमें से 9 बिलियन जो स्टेक स्टेक लोगों ने अनस्टेक कर दिया था 24 घंटे के अंदर अंदर। तो ये सारा जो सेलिंग प्रेशर आया वो ये प्रोजेक्ट नहीं झेल पाया, क्योंकि ये प्रोजेक्ट का जो डिज़ाइन था वो ऐसा था जैसे कि आपने इतिहास में अपने हिस्ट्री में हम लोगों ने जाना है कि जैसे भस्मासुर, मतलब उसके पास ऐसी ताकत थी कि किसी को भी जला सकता था, लेकिन वो एक बार अपने हाथ, अपने सर पर ही हाथ रख दिया और खुद ही जल गया। तो जो ज़ीरो हुआ है वो इसी तरीके से हुआ है, मतलब इनका मैकेनिज्म ही इनको मार बैठा, खुद ही स्वयं ज़ीरो करवा लिया। कि मतलब जिस हिसाब से जो उसकी ust की जो मार्केट कैप है जब कभी भी ज़्यादा हो जाएगी terra से तो क्या होगा कि जो terra है उसको उसको वो बर्न होगा ताकि बैलेंस हो, और साथ ही साथ terra भी अपना मिंट यानी कि मार्केट में नया प्रोड्यूस होता जाएगा, सर्कुलेट होता जाएगा। तो ये इधर घट रहा है, उधर उसकी वैल्यू घट रही है, इतनी सारी चीज़ें हुई। और जो उस समय के वैलिडेटर थे, जो एक्चुअल वैलिडेटर उन वैलिडेटर थे, उनके साथ साथ नए वैलिडेटर भी जुड़ते चले जा रहे थे, क्योंकि जिन लोगों ने स्टेक किया था, जब आपकी वैल्यू ज़्यादा हो जाए, काफ़ी सारे लोग की वैल्यू ज़्यादा हो रही थी क्योंकि काफ़ी सारे लोग काफ़ी सस्ते सस्ते पर बाय कर रहे थे, तो वैलिडेटर जो 130 थे उनके साथ साथ और नए वैलिडेटर भी बढ़ते गए जो कि मैनिपुलेट कर रहे थे उस समय उसका प्राइस को और ज़्यादा तेज़ी से डाउन करने में। और जिस जिस अननोन वैलेट ने जो स्वैप किया था फर्स्ट टाइम कर फाइनेंस से 11 मई को, उसी अकाउंट ने उस समय, क्योंकि उसको मालूम था ये सारी चीज़ें इंटरनल कि कब जो जो terra के फाउंडेशन है वो विड्रॉल करेंगे। उसके साथ ही साथ उसने भी अपना सारे ऑर्डर लगाया, Binance पर सेलिंग किया और स्वैप किया ust को। और उसके साथ साथ उसने, क्योंकि मालूम था कि जब ये सारी चीज़ हो रही है, साथ ही साथ वो जो terra फाउंडेशन है, जो एल एफ जी है, वो अपने bitcoin बेचेगा, जो एट्टी थाउजेंड bitcoin पीसेस है वो बेचेगा। तो bitcoin को भी शॉर्ट कर दिया और उनके प्रॉफिट से और ज़्यादा तेज़ी से इस सारी चीज़ों को अंजाम देने की कोशिश की गई। मतलब चारों तरफ से terra का दिन ख़त्म हो चुका था। अब बात करते हैं terra के साथ इस समय की क्या अपडेट चल रही है। बिल्कुल लाइव इस समय की जो अपडेट चल रही है, जो काफ़ी ज़्यादा अपडेट हुई है, मतलब जो आपने प्लान टू चुना था, देखा था, उसमें भी अपडेट होकर आया है। उसमें क्या है, अभी बहुत सारी और भी अपडेट है, वो सारी भी हम लोग कवर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जो अपडेट है इसका link हम आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट हो रहा है, तो ये आप समय समय पर चेक करके देख सकते हैं। जिस हिसाब से नीचे इनको सजेशन आ रहे हैं कमेंट में, या इनके जो वैलिडेटर है वो लोग जो भी सजेशन कर रहे हैं, चाहे वो सी जेड हो, चाहे वो एफ टी एक्स के फाउंडर हो, वो सारे लोग जो भी एक्चुअल सजेशन दे रहे हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर इंप्लीमेंट हो रही, धीरे धीरे ऐड हो रही हैं। तो अभी यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन था उसमें थोड़ा सा चेंजेस आया है, उसको आप एक बार जाके इस पेज पर देख सकते हैं कि किस हिसाब से क्या मिलेगा। कुछ वेल्स के लिए भी प्रोटेक्शन प्लान बनाया है कि वेल्स बहुत ज़्यादा इसको डंप अब ना कर पाएँ। तो ये जो चेंज है छोटे मोटे वो तो आप देख ही सकते हैं, क्योंकि इसको हमने पिछली वीडियो में कवर किया था, डिटेल में अभी नहीं जाएंगे यहाँ पर। अभी यहाँ पर नेक्स्ट पेज जो हमने खोला है वो वो पेज है जो वोटिंग के लिए, इसी पेज पहले वाले पेज पर यहाँ पर इन्होंने बोला था कि अब हमारे जो वैलिडेटर हैं वो वोटिंग कर सकते हैं, ताकि वैलिडेटर कौन जिनके पास ज़्यादा क्वांटिटी में है वो लोग होते हैं वैलिडेटर। तो यहाँ पर आपके पास वोटिंग पावर मिल जाती है, यहाँ पर अपना वैलेट कनेक्ट करेंगे और आप वोट कर सकते हैं कि आप इसमें प्रोजेक्ट में चाहते क्या हैं, क्या आप चाहते हैं कि जो ये प्रोजेक्ट आया इसको कंटिन्यू किया जाए, इसमें कुछ आप चेंजेस चाहते हैं, जो कुछ भी चाहते हैं तो उस हिसाब से आप वोट कर सकते हैं। तो ये सारे वैलिडेटर जिन्होंने जिन्होंने इसमें वोट किया है। अभी Binance की तरफ से क्या ऑफर आया है इनको, Binance की तरफ से Binance का ये कहना है कि आप अपना जो भी प्रोजेक्ट था उसको अपने Binance चेन पर सेट कर सकते हो, जिसमें हम आपको मतलब बायर्स भी देंगे और आप इसमें वो फ्यूचर को एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो फ्यूचर आपने सोचा था अगर आप Binance की चेन पर आते हैं। तो इसके लिए उन्होंने काफ़ी सारा डिटेल में बताया कि Binance terra के साथ जो कुछ हुआ उसके लिए हम उसके साथ हैं और हमारी टीम है साथ में, जो भी terra के डेवलपर हैं, जो भी terra की टीम है, वो सारी फिर से एक बार उसी जगह पर पहुंच सकती है अगर आप बी एन बी चेन को यूज़ करते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर एक दूसरा ट्वीट भी है जो कि है संदीप नहलवाल, जो कि मैटिक के फाउंडर है, उनकी तरफ से कि, कि terra चाहे तो मैटिक की चेन को यूज़ कर सकता है और अगर चाहे तो उनके लिए एक सेपरेट चेन में बनाने में भी मदद करेंगे। तो terra के साथ कई सारे लोग खड़े हुए हैं मदद करने के लिए। तो ये जो अभी अपडेट है इसका मतलब आप सीधा सीधा यही समझिए कि आपके अकाउंट में जो डेड terra दिख रहा है उसका कुछ ना कुछ वैल्यू निकल के आएगा।
मतलब एक अच्छी बात है, अच्छा खासा वैल्यू निकल कर आएगा। तो बस अभी जितना है उसको पड़ा रहने दीजिए, कुछ नया बाय करने के लिए मत सोचिएगा, जो पड़ा है बस ठीक है, कोई और दूसरे कॉइन अगर बाय करना हो तो करेंगे। तो अभी यहाँ पर सिंपल क्लियर ये चीज़ है कि ये किस तरीके से हुआ, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हुई हैं कोई ना कोई तो इनकी इनके इनके जो किला है उसमें उसमें <laughs> सेंध लगाया, उनकी जानकारी इकट्ठा किया, उसके बाद सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट हुई हैं, ये चीज़ बात निकल कर आई है। अब जो फ्यूचर, अब जो भविष्य में जो चीज़ें पॉसिबल है, थोड़ा हार्ड है बट पॉसिबल है कि हाँ यहाँ पर जो भी हम लोग रिकवरी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अभी वो उसमें नहीं जाता कितना डॉलर, वो तो एक आगे की बात है कि जब वो मार्केट में जिस हिसाब से सर्कुलेट होगा, जिस हिसाब से उसको सपोर्ट मिलेगा, वो उतना प्राइस तो जाएगा ही जाएगा। तो जो भी आपके वैलेट में पड़ा है उसके लिए परेशान मत होइए, उसका कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि इन सब में लगभग सभी लोग नुकसान पाए हैं, चाहे वो DeFi के प्रोजेक्ट हो जिनका इन्वेस्टमेंट था, बड़े बड़े वेल्स बड़े बड़े वेल्स भी इसमें धोखा खाए हैं। हम लोग भी अपना कुछ ना कुछ पैसा लगाए थे इसमें, वो सब भी अभी काफ़ी ज़्यादा डाउन है। मतलब मोस्टली मोस्टली ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का पैसा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट था crypto इंडस्ट्री का, तो इसमें बहुत सारे लोगों का पैसा लगा। तो उस हिसाब से इसमें ऐसा नहीं है कि आप अकेले हैं और आपका पैसा कहीं भी जाने वाला है, बिल्कुल वो वापस से उस जगह कुछ ना कुछ रिकवरी अच्छी खासी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये थी सारी चीज़, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हमारे सोशल मीडिया के जो भी link है वहाँ जाके अगर हमसे और आप जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में link है, वहाँ जाके आप जुड़ सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच.